ओम शान्तिम ओम शान्तिम ओम शान्तिम बाबा इस धरा को स्वर्ग बनाने के लिए हमारे सम्मुक अवतरित हुए हैं और उनोंने अपने इस महानकारिये में सहयोगी बना दिया है हम सभी को ये हमारा परम्सो भाग्य है के स्वयम भाग्य नियन्ता ने हमें इस महानकारिये के योग्य समझा उसने हम फिर दर्ष्टी डाली और हमें अनेक शक्तियां भड़ दी के जाओ बच्चे अवतार बनकर इस जक्का कल्यान करो हमें संसार को संदेश भी देना है सत्ज्ञान भी देना है ये पताना है कि तुम्हारा परम्पिता तुम से मिलने के लिए तुम्हें सत्ज्ञान देने के लिए तुम्हें पावन करने के लिए आ गया है और वे तुम्हारे लिए स्वरक की सोगात लाए हैं आजाओ हे देवकुल की आत्माओ आप सभी आजाओ तो हम रोज सवेरे योग युक थोकर स्वमान धारी बनकर देवकुल की आत्माओ का आवान किया करें क्योंकि हम पूरु अज हैं हमारे आवान पर देवकुल की आत्माओ को प्रभु मिलन के लिए आकर्शन होगा वो अपना सब को छोड़कर सत्य ज्यान लेने के लिए तत्पर हो जाएंगे क्योंकि उनके अंदर प्योरिटी के संसकार है और अब उन संसकारों के उदै होने का समय तेजी से आ गया है बेलकुल समय पाता जा रहा है उन्हें इस्वरिय ज्यान की ओर अति अधिक एट्रेक्शन अभोने जा रहा है तो हमें जहां ज्यान देकर दूसरों की सेवा करनी है वहीं बहुत बड़ी सेवा है पातावर्ण को पवित्र करने की प्रकर्ती को पवित्र वाइब्रेशन्स देने की आत्माओं को भी पवित्रता का दान देने की हमें इस प्रकर्ती को बदलना है और ऐसा समयाने वाला है जब हमें संसार की आत्माओं को सकास देने में ही लग जाना होगा सकास वहीं दे सकेंगे जिनके अंदर बेहद का वैराग्य होगा वेराग्य को बहुत सहच भाव से हम यों समझ लें वेराग्य माना व्यर्थ से वेराग्य वेराग्य माना संसार में आशक्तियों से वेराग्य वेराग्य माना इसंसार की च्छाओं से और बहुत कुछ पाने से मान सम्मान पाने से वेराग्य हम डिटेच हों और ये वैराग उनको ही आ सकता है जिन्हें ये याद रहेगा कि समय ती निकटा गया है और हमें घर जाना है और सभी को घर ले जाने में बहुत मदद करनी है दुखों से छुडाने में बहुत मदद करनी है क्योंकि संसार में त्राही त्राही होने जा रही है हम उस चीज की कलपना भी नहीं कर सकते कि इस धरा को बाबा को खाली कराना है जैसा कि उस का ओर्डिनेंस निकल जाएगा मेरी देवकुल की महनात्माओं के लिए इस वसुन धरा को खाली करो इसे पवित्र बनाकर यहां देवताओं का वास होगा तो हम सभी अभी से बहुत अच्छी प्रैक्टिस करें सारे संसार को सकास देने की आत्मिक दृस्टी बनाने की और इसके लिए अपने को purity से और सर्व खजानों से योग से भरना होगा जिसके पास शक्तियां बहुत होगी वही दूसरों को दे सकेंगे और वाइब्रेशन से देकर सभी के दुख हर सकेंगे सभी को मुक्तिधाम पहुचवा सकेंगे जो पीडित होंगे बहुत सारे लोग उन्हें बहुत ज़्यादब बल दे सकेंगे इसके लिए आज सारा दिन आत्मिक द्रस्टी का बहुत अच्छा अभ्यास करेंगे और ये एक सिंपुल सी प्रैक्टिस मैं पवित्रता का सुर्य हूँ मुझसे चार ओर पवित्र किर्णे फैल रही हैं और जिसको भी आत्मा देखेंगे ये पवित्र किर्णे उनको जाती रहेंगी और बीच बीच में परमधाम से पवित्रता के सागर की पवित्र किर्णे मुझ में समा रही हैं कभी हम उनके पास चलेंगे परमधाम में और कभी परमधाम से उनके पवित्र वाइब्रेशंस को ग्रहन करेंगे यह अभ्यास आज सारा दिन बहुत तत्परता से करेंगे और लक्स बना लें हमें अपने योग को सकास देने की सेवा में ही टर्न कर देना है तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम श्यान्ती